जै शनी देव प्रिय भक्तगणों मैं गुरु रजनी श्रीशी शनी पीठ मंदिर इस्ट पटेल नगर नई दिल्ली से आज पुने आप सभी लोगों के समझ उपस्थेत्वां आपका आज का अपना डेली राशी फल लेकर दैनिक राशी फल किन्तु राशी फल देखने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आप किस राशी का राशी फल देख रहे हैं क्या वास्तम में वह आपकी राशी जनमकुंदिली के अनुसार आपकी जो प्रॉपर जनमकुली बनी हुए उसके अनुसार उसमें लिखी राशी है अगर ऐसा है त तो वो निश्चित्रीप से आपको सूट करती है, हमारा जो राशी फल है आपको सूट करता है, या जिन लोगों के पास जनम कुनली है यह नहीं, और वो केवल अपने नाम को जानते हैं, उनको तो यहां तक नहीं पता कि उनकी राशी क्या है, तो ऐसे लोगों के लिए इस क्रीम पर इस समय जो टेबल आ रही है, उस टेबल में वो व्यक्ति अपने नाम की प्रथम अच्छर से अपनी राशी देख सकते हैं, और उस राशी के अनुसार अपना राशी फल देख सकते हैं, इसके लावा मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जो ये राशी फल है, ये ग्रह गोचर की वो इस्तिति है जो ब्रमकालीन कुंड़ी के अनुसार बनाई जाती है, हलांकि आप सभी के जनम कुंड़ी के ग्रह बिलकुल अलग-अलग होते हैं, तो विशेश रूप से जब हम राशी बन की बात करते हैं, तो आपका जो अपनी जनम कुंड़ी है, उसको देखकर उससे संबंदित उपाय करना ही सर्वस्रिष्ट होता है, तो कभी भी आप कोई उपाय कराएं, कोई एस्टोलोजिकल हेल्प लें किसी से भी लें, तो आप अपनी जनम कुंड़ी के अनुसार, अगर आपके पास अपनी जनम कुंड़ी, date of birth, time of birth नहीं है, तो आप अपनी जो चहरे के अनुसार किसी योग की विद्वान व्यक्ति से प्रामश करें, और आप चाहें तो हमारे नंबर पर भी हम से संपर्द करके, अपनी पर परिशानियों के लिए उपाय जान सकते हैं, इसके अलावा में उन लोगों से बात करना चाहते हैं, जो लोग की बिलकुल फुरी में अपने परिशानियों के लिए उपाय जानना चाहते हैं, उन लोगों के लिए हमने अपने शनी पीठ मंदिर की तरफ से एक मोबाइल उस एप का जो लिंक है वो डेस्क्रिप्शन में दिया गुआ है इस वीडियो की उस एप को डाउनलोड करें और अपनी परेशानियों के हिसाब से आप उपाये जान सकते हैं आप लोगों की मदद करने के लिए लेकिन वहां पर केबल उपाये आप लोगों को विदाउट एनी कोस्ट यानि बिल्कुल मुफत में बताये जाते हैं जो से कोई भी जान सकता है तो चलिए शुरू करते हैं आपका आज का अपना राशी फल से पहले आज का पंचांग आज विक्रम संबत 2077 दिनांग 5 अपरेल 2020 चैत्र मास की शुकल पच्च की 12 तिथी है रवीवार का दिन है आस्मान में शूल नामक योग बना हुआ है और माग नच्छत का तीसरा चरण चलना है आज का जो राहुकाल है वे शाम को पंच बज के साथ मिनट से छे बज कर 41 मिनट तक रहने वाला है इस राहुकाल के दौरान आप लोग किसी भी प्रकार के शुबकार ना करें तो कि इस समय पर किये शुबकार जो है आपको अपना फल नहीं देते हैं बात करते हैं मीन राशी वालों की अपने क्रोध पर सबसे पहले नियंतर लखें आपका क्रोध आपके लिए अनारुशत परेशानी खडी न कर दे माता के साथ भी आप उलजने का प्रयास न करें अपने क्रोध की वज़े से आप माता के साथ अपने संबंदों को या अपन अपनी तेरा माता के साथ आप जगड़ा कर लेंगे जीवन साती के साथ आप जगड़ा कर लेंगे तो करेंगे क्या अरे चारत तरफ तनाव होगा तो उस तनाव में आप कैसे जीएंगे इसलिए बुद्धी से काम लिजे विवेक से काम लिजे धरी से काम लिजे अपनी के हालातों को इस्थिरता प्रदान करिए और अपने बद्दे खुशियान आने का प्रयास करिए बात करते हैं परिवार जनों के साथ आपके संबंदों की तो निश्चितू से परिवार वाले उनका आशीर वाले कर आपकी आमंदनी में ब्रदी होती इस पर शुप से खुशबदों के साथ अगर आप संबंदों की बात करते हैं तो अचानक से वो संबंद आपके ए खुश खबरी देने वाले ने है तो उनका आशीरवाद लेकर उनका सहय जेकर उनकी मदद लेकर आगे बढ़ने का प्रयास करें नश्चित जाविशर बृत है आपके बल में क्षाहें, क्वारें उनको और अदिक मुका मिल गया işte करणा क्वारें स Omicora में और अधिक स्था отправ्ust later तो उनकी तैयारी करने का, यह 12th Kepa indeed तो कॉंप इसारी के स्थी कला कर दोने के कने कि अपनी prais अधिक से यादिक नंब налने का, वो स्जी कर्णा करी कम्रें disease इसे सभी स्टूडेंट्स, इनका पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता है, मेनद करने के बाद भी अच्छे नमबर नहीं आते, वो इस्क्रीन पर आ रहे नमरों पर, हम से संपर के स्थापित करें, और इस्ट्रोजी के छोटे छोटे उपाय करके, ना सिर्फ हर बार पहले इसे ज्यादा नमबर लाएं, अभी तो आपका मन ही पढ़ने लिखने में लगने लगेगा, इस बात की हम आपको गार्मिटी लिखें, बात करते हैं, आपके सांस से संबंदित, अचानक से सांस से संबंदित, यूरिन से संबंदित कोई प्रावलम आपको परेशान कर सकती है, सतर्क रहिए, बाहर निकलने से बचिये, क्योंकि ये बीमारी जो कॉरोना नमग बीमारी है, उसको इबारे में बताया जा रहा है कि ये लंग्स की ही प्रावलम दे रही है, फेपड़ों में सांस संबंदी बीमारी आ रही है, तो आप सतर्क रहिए, अचानक से आपके बाहर जाने से बिलकुल परेज करें, अपने स्वास का ख्यार लखें, परेशानी होने पर तुरंट दक्टर से संपर्ख करें, बात करते हैं उन व्यक्तियों की जिनकी शादी ही नहीं हुए, उमर निकले जा रही है, लोग अंकल अंटी कहकर चड़ाने लगे है, रिष्ते तो आप लोगों को अपने राश होने की जरुवत नहीं है, जरुवत है समझने की स्थिकी का आंकलन करने की, कि ये जो सारी परिशानी बार बार हो रही है, एक बार हो रही है, एक बार हो रही है, अपके ग्रह दोश की पीड़ा की वज़े से हो रही है, आपके ग्रह नहीं उपाय है, astrological उपाय है, वो करिए निश्चित रूप से उन उपायों की द्वारा आप अपने जीवन में शागी का लड़ू खा सकते हैं, बात करते हैं, जीवन साथी के साथ समद्दों कि आपको पहले ही कह दिया, आप वार्णिंग दे रहा हूं, कोई ऐसी हरकत मत करिए, ज सतर्क रही है, साथधान रही है, बात करते हैं, उन लोगों की जिनकी शादी तो हो गई है, मगर संतान नहीं है, संतान का सुख नहीं है, शादी को बहुत साल हो गए हैं, डॉक्टरों की चक्कर लगा लगा कर ठक चुके हैं, मगर कोई हल नहीं निकल रहा है, या फिर बार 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 miscarriage हो रहा है डॉक्टरों ने भी हाथ खड़े करती है तो आप लोगों को शला देता हूं अब समय आ गया है कि डॉक्टरों की जहां से सीमा समापतों की वहां से अस्ट्रोजी शुरू होती है तो अस्ट्रोजी का सहरा लेकर हमारे रिषी जो संतों ने खोज करी कि जिसे फार्मूलों की रूप मारे धर्म खनंक हमें अंकित कर दिया उन खोज के नाम पर ओ फार्मूलों की मदद लेकर अस्ट्रोजी के छोटे छोटे उपाय करके आप अपने जीवन में संतानु की खुशियां निसंदेल आ सकते हैं। ज़र आप चाहें तो हमसे मिल सकते हैं। स्क्रीन पर आरे नमरों पर हमसे वीजियो कॉल, फोंकॉल, इमेल या समय लेकर स्वेम मिलने आ सकते हैं। तो हम इस्चित ही आपकी जनव कुली आपका चेहरा दिखकर प्यास करेंगी कि आपकी जीवन में संतानु की खुशियां, शीकता शीक आपको दे सके हैं। मैं नेम इस लोगुमाः, मैं दुबाइ, मैं तू मच प्रियांशल और मेंडिनी टेंशन। हम इद्धर आमी जी का पास आया, आमी जी आमको रिंग फ्रॉबर करने का बताया। आप लोगों को प्रोग्रम होएगा इसे प्रोग्रम के बहुत परिशान है अचानक से उनकी संबन्दों में प्रेम संबन्दों में तनाव बढ़ गया है ऐसा लगता है कि इससे तो अच्छा था प्रेम ही नहीं करते मिराशा निराशा गनभोग निराशा बार य़ाष़ा रड़ाई झगंड़े रोना ये जीवन का अंग बन गया प्रेम दर्द नहीं देता प्रेम तो दवा होती है प्रेम तो मधूरता का नाम है किन्तो गर आपके लिए आपके लिए परिशानी का सबग बन गया है तो आप बिना किसी जिज़त की इस क्रीम पर आरे नमरों पर हमसे सलहा लेकर इस परिशानी के लिए उपाई ले सकते हैं और अपने जीवन में खुशियां ला सकते हैं बात करते हैं भागी से सम्मंदित तो भागी से सम्मंदित खालात आपको सपोर्ट कर रहे हैं आपकी इंकम में व्रधी कर रहे हैं कालिक के जो हलाते हैं अचानक से थोड़ा से उल्जन देकर आपकी आमंदनी को कम करने का परियास करेंगे तो आमंदनी के हलात अपने आप में इतने स्टॉंग है कि आपको ज्यादा चित्तित होने के उस वारे में जरुवत नहीं पड़ेगी तो overall समय जो है जो ग्रह की विवेचिना में आपके लिए किया उसके अनुसार अगर आप अपने जीवन को सतरकता पूर्वक आगे बढ़ने का परियास करेंगे कि मिश्ची तो उससे आपके जीवन में खुशी आएंगी बात करते हैं उन्हों लोगों के बारे में जिनको कोई न कोई अरचन हर समय सताती रहती है तो यह अरचन जो होती हैं बार बार जो परिशानी आती हैं ग्रहों की कमजोल की वज़े से आती हैं ग्रहों की पीडाओं की वज़े से आती हैं ग्रहों की दोशों की वज़े से आ तो कभी आपकी जीवन में अंधेरा चाह जाता है। जलुवत होती है कि आप अपने आपके स्ट्रोंग बना के रखें इतना स्ट्रोंग बनाएं कि बड़ी से बड़ी परिशानी चोपी हो जाए। आप उसे आसानी से पार पासकें। आज के लिए बस इतना ही पुने मुलाकात होगी आपके नए गरेगोचे के साथ तब तक के लिए आगए दीजिए। जैशंडे।